जय हिंद दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का अपना चैनल UK Tutorial में। आज हम लोग पढ़ेंगे झारखंड की जनगणना के बारे में और इससे संबंधित जितने भी डेटा है जो एग्जाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है उसको आज हम लोग याद भी करेंगे। यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो जनसंख्या ऐसा टॉपिक है जो हर एग्जाम में, चाहे आप झारखंड का कोई भी एग्जाम दें, वहाँ पर दो से तीन क्वेश्चन जो हैं एकदम हंड्रेड परसेंट आते ही आते हैं। और दो से तीन प्रश्न अगर बन जाएंगे आपके तो एग्जाम के लिए बहुत लीड पॉइंट होता है। तो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। और जब भी एग्जाम देने जाइएगा तो उसको जो है एक बार रीडिंग करके जाइएगा कि डेटाबेस प्रश्न है तो इसको जो है एग्जाम देने से एक दो दिन पहले ही पढ़ा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि झारखंड की कुल जनसंख्या। तो झारखंड की जो कुल जनसंख्या है वो तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस है। अब यहाँ पर ध्यान में रखना है कि आपको जो है सिर्फ तीन डिजिट तक याद करना है, यानी कि तीन करोड़ उनतीस लाख आपको याद रखना है। बाकी की चीज़ों अगर नहीं भी याद रहेगा तो क्वेश्चन जो है आसानी से पकड़ा जाएगा। तो आप एक प्रोक्स डेटा जो होता है उसी को याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, झारखंड की कुल पुरुष जनसंख्या। तो झारखंड की जो पुरुष जनसंख्या है वो हो जाएगा एक करोड़ उनहत्तर लाख तीस हज़ार तीन सौ पंद्रह। यानी कि आपको ध्यान में रखना है कि एक करोड़ उनहत्तर लाख जो है वो पुरुष जनसंख्या है। यानी कि झारखंड की पूरी आबादी में से जो तीन करोड़ उनतीस लाख है उसमें से एक करोड़ उनहत्तर लाख जो है वो पुरुष की आबादी है। अगला प्रश्न है राज्य की कुल महिला जनसंख्या, यानी झारखंड में महिला की जनसंख्या कितनी है, तो ये हो जाएगा आपका एक करोड़ साठ लाख। यानी कि ध्यान में रखिएगा कि पुरुष जनसंख्या जो हो गया एक उनहत्तर और एक साठ जो है आपका महिला की जनसंख्या है। तो याद रखना कि एक करोड़ साठ लाख जो है झारखंड में टोटल महिलाओं की जनसंख्या है। अगला प्रश्न है कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत में स्थान, यानी कि झारखंड को देखिए दोस्तों तो एक क्रम के आधार पर अगर रखा जाए, जैसे पहले स्थान पर आपका आता है यूपी, यूपी की आबादी जो है सर्वाधिक है, उन्नीस करोड़ के आसपास है। तो वहीं पर अगर देखें तो जनसंख्या के दृष्टि से अगर क्रम हम लोग निर्धारित करें तो ऐसे स्थान में हम लोग झारखंड जो है चौदहवें स्थान पर आते हैं। तो याद रखना है कि जनसंख्या के दृष्टि से भारत में अगर देखें स्थान जो है झारखंड का वो चौदहवां स्थान है। अगला प्रश्न है कि जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक बड़ा जिला, यानी कि झारखंड में जो चौबीस जिले हैं, चौबीसों जिलों में से कौन से जिला में सबसे ज़्यादा आबादी है, तो ये हो जाएगा आपका रांची जिला। रांची जिला जो है दोस्तों ये झारखंड की राजधानी है और यहाँ जो है बाकी जिलों की अपेक्षा यहाँ आबादी ज़्यादा है। तो रांची की आबादी आप याद रख सकते हैं दोस्तों कि उनतीस लाख चौदह हज़ार दो सौ तिरपन, तो आपको उनतीस लाख चौदह हज़ार इसमें याद रख सकते हैं।
अगला प्रश्न है कि जनसंख्या की दृष्टि से न्यूनतम जिला, यानी जनसंख्या की दृष्टि से न्यूनतम जिला है, यानी कौन से ऐसे जिला है चौबीस जिला में से जिसमें सबसे कम जनसंख्या निर्धारित है, यानी सबसे कम जनसंख्या पाया जाता है, तो ये हो जाएगा आपका लोहरदगा जिला। लोहरदगा जिला की आबादी की अगर बात करें दोस्तों तो चार लाख इकसठ हज़ार है। तो आप ध्यान में रखिएगा कि सबसे घनी आबादी वाला जिला, सॉरी मैंने सबसे ज़्यादा आबादी वाला जिला हो जाएगा आपका रांची, और कम आबादी वाला जो जिला हो जाएगा वो हो जाएगा आपका लोहरदगा होगा। अगला प्रश्न है कि राज्य का जनसंख्या घनत्व, झारखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व क्या है, तो यहाँ पर 414 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी एक किलोमीटर जो होता है एरिया दोस्तों उसमें से 414 व्यक्ति निवास करते हैं एक किलोमीटर में। तो इसको ध्यान में रखना है कि 414 व्यक्ति जो है प्रति वर्ग किलोमीटर झारखंड की जनसंख्या घनत्व है। अगला प्रश्न है कि जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से भारत में स्थान, तो जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से भी अगर देखें तो भारत में स्थान इसका जो है दोस्तों वो चौदहवां स्थान है। तो याद रखना है कि जनसंख्या की दृष्टि से भी चौदहवां स्थान और घनत्व की दृष्टि से भी ये चौदहवां स्थान पर है, क्योंकि जैसे तेलंगाना वगैरह जो गठन हुआ दोस्तों इसके बाद की डेटा के अनुसार ये चीज़ें निर्धारित किया गया है कि चौदहवें स्थान पर है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा और अगर ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा तो एक बार बुक उलट करके चाहे जनसंख्या के डाटा उलट करके भी आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला, यानी कि कौन सा ऐसा जिला है जिसमें सर्वाधिक जनसंख्या यानी मतलब घनत्व यह होता है दोस्तों कि एक किलोमीटर में सबसे ज़्यादा लोग रहने वाले, तो ये हो जाएगा आपका धनबाद जिला। धनबाद जिला में अगर देखें तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है तेरह सौ सोलह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी कि झारखंड की औसतन बात करें तो चार सौ चौदह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। वहीं धनबाद की बात करें तो तेरह सौ सोलह व्यक्ति जो है प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करती हैं। तो याद रखना कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला जो है वो आपका धनबाद है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला, यानी कि न्यूनतम यानी सबसे कम एक किलोमीटर वर्ग में रहने वाले लोगों की संख्या किस जिला में है, तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका सिमडेगा जिला। सिमडेगा जिला में अगर देखें तो एक सौ उनसठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर ही रहते हैं। तो याद अब याद हो गया होगा दोस्तों कि अगर पूछेगा झारखंड की औसत जनसंख्या घनत्व तो चार सौ चौदह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। फिर अगला प्रश्न पता है कि किस जिला की जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है, तो हो जाए आपका धनबाद जिला के, जिसमें तेरह सौ सोलह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। और एक आपका याद रखना है न्यूनतम, तो न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला जो आपका है सिमडेगा, जिसमें इसे एक सौ उनसठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। अगला प्रश्न है कि राज्य की साक्षरता दर, तो राज्य की साक्षरता दर है दोस्तों छियासठ दशमलव चालीस प्रतिशत। इसको भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि राज्य की जो साक्षरता दर यानी कि राज्य में साक्षर लोगों की प्रतिशत क्या है, तो साक्षर लोगों का प्रतिशत है छियासठ दशमलव चालीस प्रतिशत, यानी सौ लोगों में छियासठ लोग आपके शिक्षित हैं झारखंड में, साक्षर हैं। साक्षर और शिक्षित में बहुत फर्क होता है दोस्तों, तो यहाँ पर साक्षर आपको मानना है। आगे बढ़ते हैं, राज्य की पुरुष साक्षरता दर। राज्य की पुरुष साक्षरता दर यानी आप देखिए दोस्तों कि टोटल साक्षर दर क्या है, तो छियासठ दशमलव चालीस प्रतिशत है। वहीं अब उसमें से पुरुष कितने साक्षर हैं, छियासठ दशमलव चालीस में से पुरुष कितने साक्षर हैं, तो उसमें हो जाएगा दोस्तों कि छिहत्तर दशमलव अस्सी प्रतिशत जो है पुरुष साक्षर हैं। इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि सौ गो अगर पुरुष है तो सौ गो पुरुष में छिहत्तर गो पुरुष क्या है, छिहत्तर दशमलव अस्सी, इसको भी ध्यान रखना है, यानी कि लगभग सतहत्तर जो पुरुष हैं वो साक्षर हैं सौ में से। आगे बढ़ते हैं, राज्य की महिला साक्षरता दर। तो राज्य की महिला साक्षरता दर है पचपन दशमलव चालीस प्रतिशत। बड़ा स्थिति जो है वो खराब है महिलाओं के प्रति, क्योंकि सौ महिला में से मात्र पचपन महिला ही आपको साक्षर देखने को मिलते हैं। तो इसको भी थोड़ा ध्यान में रखना है कि ओवरऑल साक्षर दर क्या है झारखंड का, तो छियासठ दशमलव चालीस, पुरुष साक्षर कितने हैं तो छिहत्तर दशमलव अस्सी। इसके बाद देखिए दोस्तों आपकी पूछ देगा कि महिला साक्षरता कितना है तो पचपन दशमलव चालीस। तो डेटा भी याद रखिएगा, इसमें परसेंटेज में जो दिखा दिया है दोस्तों चालीस अस्सी चालीस, इसको भी ध्यान में रखना है। ऑल ओवर तो छियासठ दशमलव चालीस, पुरुष साक्षर तो छिहत्तर दशमलव अस्सी और महिला की अगर बात करें तो आपको पचपन दशमलव चालीस, ये ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला, यानी कौन सा जिला ऐसा है जो सर्वाधिक साक्षर है, जहाँ के लोग जो हैं वो ज़्यादा शिक्षित हैं। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो रांची जो जिला है, यानी रांची जिला की बात करें दोस्तों तो यहाँ के लोग ज़्यादा साक्षर हैं, यानी सौ में यहाँ से छिहत्तर दशमलव जीरो छः प्रतिशत लोग साक्षर हैं। तो ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है कि सर्वाधिक साक्षर दर वाला जिला कौन सा है, तो सर्वाधिक साक्षर दर वाला आपका जो राजधानी रांची है वही जिला है। और ये यहाँ पर देखें तो छिहत्तर दशमलव जीरो छः प्रतिशत जो है यहाँ के लोग साक्षर हैं। आगे बढ़ते हैं कि न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला, तो न्यूनतम साक्षरता दर वाला जो जिला है आपका हो जाएगा पाकुड़। हम टेट का एग्जाम दे रहे थे दोस्तों, तो ये प्रश्न हमसे पूछा गया था, मैंने टेट के एग्जाम में आया गया था इसलिए हमको याद है, ये प्रश्न पूछा गया था कि न्यूनतम साक्षर दर वाला जिला है, तो पाकुड़ जो जिला है अड़तालीस दशमलव बयासी प्रतिशत। इसको ध्यान में रखना कि सबसे कम अगर कहीं शिक्षित है कोई जिला अगर झारखंड में तो हो जाएगा आपका पाकुड़ जिला, जहाँ पर देखें तो अड़तालीस दशमलव बयालीस प्रतिशत ही लोग शिक्षित हैं।
आगे बढ़ते हैं, सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला। तो सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला जो हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा रांची। यानी सर्वाधिक यानी सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए दोस्तों कि जो शिक्षित पुरुष जो है वो किस जिला में है, तो आपको ध्यान रखना है कि रांची जिला में, क्योंकि रांची जिला सर्वाधिक साक्षर जिला है तो वहाँ पर पुरुष भी सबसे ज़्यादा साक्षर हैं। वहाँ का अगर देखें दोस्तों तो चौरासी दशमलव छब्बीस प्रतिशत जो है पुरुष साक्षर है। कहाँ के? तो रांची के। अगला है कि सर्वाधिक महिला साक्षर वाला जिला, तो ये भी हो जाएगा रांची। तो महिला की अगर बात कर रहे हैं दोस्तों तो रांची में जो है सड़सठ दशमलव चौवालीस प्रतिशत जो है महिला जो है साक्षर है। तो रांची तीनों में याद रखना कि सर्वाधिक शिक्षित वाला जिला कौन सा है, तो रांची है। सबसे सर्वाधिक शिक्षित पुरुष वाला जिला कौन है, तो रांची हो जाएगा। सर्वाधिक महिला साक्षर वाला जिला कौन सा है, तो हो जाएगा रांची। यानी कि देखें तो रांची तीनों में रहा है। यानी कि बात करें दोस्तों कि सर्वाधिक साक्षर जिला रांची, जिसमें पुरुष और महिला दोनों में साक्षर में अव्वल है, यानी आगे है। आगे बढ़ते हैं, न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर वाला जिला, तो न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर वाला जिला हो जाएगा आपका पाकुड़। पाकुड़ में देखें दोस्तों तो संतावन दशमलव जीरो छः प्रतिशत जो है ये आपके यहाँ के पुरुष साक्षर हैं। वहीं महिला की बात करें कि न्यूनतम महिला साक्षर दर वाला जिला कौन सा है, तो ये भी हो जाएगा आपका पाकुड़, यानी चालीस दशमलव बावन प्रतिशत। तो बहुत आसान कि सबसे साक्षर जिला रांची, सबसे न्यूनतम साक्षर जिला कौन सा है, तो हो जाएगा आपका पाकुड़। तो न्यूनतम वाला में ध्यान रखना कि यहाँ के पुरुष भी पढ़ने में न्यूनतम है और महिलाएं भी न्यूनतम है। यानी कि पूछेगा कि न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है, तो पाकुड़। न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है, पाकुड़। और सर्वाधिक वाला में आपको रांची रखना है ध्यान में। अगला प्रश्न है कि झारखंड की दृष्टि से, सॉरी, साक्षरता की दृष्टि से भारत में स्थान। तो आपको पता होगा कि राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश सहित अगर हम लोग देखें तो बत्तीसवां स्थान पर आते हैं, यानी बिहार के बाद हम लोग आगे हैं। बस इसको ध्यान में रखना है कि साक्षरता के दृष्टि से भारत में स्थान कौन सा है, तो झारखंड का स्थान जो है इसमें बत्तीसवां स्थान है। ये भी प्रश्न पूछा गया है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है कि राज्य का लिंगानुपात दर, तो राज्य का लिंगानुपात अगर दर देखें तो नौ सौ उनचास महिला प्रति एक हज़ार पुरुष हैं। इसको भी ध्यान में रख सकते हैं। इसमें सारा जो प्रश्न दिए हुए हैं दोस्तों वो सारे परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि आप पिछले प्रश्न उठा के देखेंगे तो ऐसा कोई प्रश्न नहीं है जो यहाँ से नहीं आए हुए हैं। हर प्रश्न देखिएगा तो यहाँ से मिल ही जाएंगे दो तीन प्रश्न हर क्वेश्चन पेपर में। तो यहाँ पर ध्यान में रखिए कि राज्य का लिंगानुपात दर कितना है दोस्तों, तो नौ सौ उनचास जो है, नौ सौ उनचास महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुष पर है।
सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला आपको याद रखना है कि पश्चिमी सिंहभूम। यहाँ पर सर्वाधिक लिंगानुपात जैसे हम लोग पढ़ते हैं दोस्तों कि जो केरल राज्य है, राज्य में अगर अगर हम लोग बात करें तो केरल का लिंगानुपात जो है सर्वाधिक है, क्योंकि वहाँ जो है पुरुषों का अपेक्षा जो है महिलाओं की संख्या ज़्यादा है। और उसी प्रकार हमारे झारखंड में ऐसा देखा जाता है कि जो पश्चिमी सिंहभूम जिला है वहाँ एक हज़ार पाँच महिलाएं हैं, यानी एक हज़ार पुरुष को अगर खड़ा करेंगे तो एक हज़ार पाँच महिला मिलेंगे, यानी कि वहाँ पर देखें तो महिलाओं की जनसंख्या जो है पुरुषों की अपेक्षा थोड़ा ज़्यादा है। ये कौन सा जिला है? तो पश्चिमी सिंहभूम है। आगे बढ़ते हैं कि न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला, तो न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला आपका आ गया दोस्तों धनबाद। धनबाद में देखिएगा दोस्तों तो सबसे ज़्यादा घनत्व वाला जिला है धनबाद, तेरह सौ सोलह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर पर रहते हैं। और यहाँ पर देखें तो इतना आबादी रहने के चलते भी अगर देखें तो एक चीज़ और यहाँ कमी है कि धनबाद में जो है महिला की जो लिंगानुपात है, माने महिलाओं की संख्या पुरुषों की अपेक्षा कम है। आप लिंगानुपात के अगर दर देखें दोस्तों तो नौ सौ चार, कितना मतलब कितना कम है आप अनुमान लगा सकते हैं कि एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ चार ही महिला हैं वहाँ। आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार एक से ग्यारह के दशक में कुल जनसंख्या की वृद्धि, यानी कि देखिए दोस्तों तो एक दशकीय वृद्धि होता है, वही चीज़ पूछा जा रहा है कि दो हज़ार एक से ग्यारह दशक में कुल जनसंख्या वृद्धि। अगर डायरेक्ट पूछ देगा कि एक दशकीय वृद्धि क्या है तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, लेकिन इसमें जनसंख्या डायरेक्ट पूछ रहा है कि एक से ग्यारह के दशक में कुल जनसंख्या में कितना वृद्धि हुआ है, तो याद रखिएगा कि साठ लाख बयालीस हज़ार तीन सौ पाँच। तो आप साठ लाख बयालीस हज़ार भी याद रखिएगा तो आपका आसानी से क्वेश्चन पकड़ा जाएगा। तो ये दो हज़ार एक से ग्यारह के दशक में कुल जनसंख्या की जो वृद्धि हुआ है वो साठ लाख बयालीस हज़ार हुआ है। अगला प्रश्न है कि दो हज़ार एक से ग्यारह के दशक में कुल जनसंख्या की वृद्धि दर, तो दो हज़ार एक से अगर ग्यारह के दशक में देखें तो कुल जनसंख्या के वृद्धि दर अगर देखना है तो प्रतिशत में यहाँ पर देखेंगे तो प्रतिशत के आधार पर अगर देखें तो बाईस दशमलव बयालीस प्रतिशत, बहुत आसान है, बाईस दशमलव बयालीस प्रतिशत जो है झारखंड की दशकीय वृद्धि रहा है पिछले, यानी एक से ग्यारह के दौरान। और कुल जनसंख्या कितना बढ़ा है दोस्तों तो साठ लाख बयालीस हज़ार। अगला प्रश्न है कि दो हज़ार एक से ग्यारह के दशक में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला, ये भी ध्यान में रखना है कि कौन सा ऐसा जिला है जिसमें सर्वाधिक जनसंख्या का वृद्धि हुआ है, तो हो जाएगा आपका कोडरमा जिला। वही तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है दोस्तों कि कोडरमा जिला जो है, जो अबरख राजधानी के नाम से ना जाना जाता है कोडरमा को, यहाँ की जनसंख्या जो है सबसे ज़्यादा वृद्धि हुआ है, यानी पिछले दस सालों में कितना वृद्धि हुआ है दोस्तों तो तैंतालीस दशमलव बयालीस प्रतिशत। तो याद रखिए कोडरमा जिला के जो है वो जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक है, जिसमें से तैंतालीस दशमलव बयासी प्रतिशत की वृद्धि हुई है। अगला प्रश्न है कि दो हज़ार एक से ग्यारह के दशक में न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला, न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला की अगर बात करें दोस्तों तो ये हो जाएगा आपका धनबाद। धनबाद में देखिए तो बहुत आबादी है, क्योंकि आपको पढ़े होंगे तेरह सौ सोलह व्यक्ति पर घनत्व है यहाँ पर, यानी कि आबादी के हिसाब से अगर देखें तो यहाँ पर जगह के अपेक्षा आबादी ज़्यादा है, तो यहाँ पर वृद्धि जो है थोड़ा कम हुआ है। तो जन धनबाद में अगर देखें तो जनसंख्या वृद्धि दर कम हुआ है, जिसमें से ग्यारह दशमलव निन्यानवे प्रतिशत यानी लगभग बारह प्रतिशत जो है धनबाद में जो है वृद्धि दर निर्धारित हुआ है। यानी कि सबसे कम अगर कोई जिला में वृद्धि हुआ है जनसंख्या में तो वो आपका धनबाद है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि जनसंख्या की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा प्रमंडल, तो ये हो जाएगा आपका उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल। आपको पता है उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल जो है ये देखिए तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर जनसंख्या पाया जाता है। उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में कौन कौन जिले हैं आपको याद ही होगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं कि जनसंख्या की दृष्टि से राज्य का सबसे छोटा प्रमंडल, ये हो जाएगा आपका पलामू प्रमंडल, क्योंकि पलामू प्रमंडल में आपके तीन ही जिले आते हैं और काफ़ी छोटे छोटे जिले हैं, जैसे कि गढ़वा हो गया, पलामू हो गया, एक लातेहार हो गया। तो पलामू प्रमंडल जो है जनसंख्या की दृष्टि से कम है, और जबकि आप उत्तरी छोटा नागपुर में अगर देखेंगे तो इसमें से बड़े बड़े ज़िले आते हैं, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। जनसंख्या संबंधित इतने ही था दोस्तों, एक पेज है और ये सारे जो डेटा है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक देखिए स्क्रीनशॉट एक मार लीजिए और इसके बाद फिर एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये एक लास्ट ले लीजिए। तो आप जो है दोस्तों इसको एक वन लाइनर पेज में कॉपी में लिख करके इसको रखिएगा। जब भी एग्जाम देने जाइएगा तो एक बार इसको पलट के देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से प्रश्न एकदम श्योर रहिए कि दो से तीन प्रश्न एग्जाम में रहेंगे ही रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।